तो गाइज़ आज मैं जिस मूवी को आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, उस मूवी में हम लोग एक देखने वाले हैं लूसी नाम की लड़की की रियल लाइफ स्टोरी, जिसको कि एक स्ट्रेंज आदमी किडनैप कर लेता है और उसे बंकर में डाल देता है। वो यहाँ पर उसके साथ आगे क्या क्या करता है, आज की मूवी में हम लोग यही देखने वाले हैं। तो एंड तक बने रहना, चैनल को SUBSCRIBE कर देना एंड बेल आइकन दबा देना। मूवी की स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं लूसी नाम की लड़की को, जो कि स्कूल में बैठकर पढ़ रही होती है और वहाँ पर छुट्टी होने के बाद वो अपने घर जाती है। घर जाकर उसे उसकी मॉम नहीं मिलती तो उन्हें कॉल लगाती है और अपने ब्रदर के साथ फिर टाइम स्पेंड करती है। इसके बाद गाइस हम लोग देखते हैं एक आदमी को जिसने अपने चेहरे पे मास्क लगा रखा था और वो रात को कहीं जंगल में खुदाई कर रहा था। बाद में देखने को हमें ये मिलेगा कि आदमी कौन है। हम लोग देखते हैं लूसी की मॉम को जो अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने जा रही होती है। तो हम देखते हैं लूसी अपने फ्रेंड के साथ आ रही होती है, पर उनके फ्रेंड को तो उनके पेरेंट्स ले जाते हैं, पर लूसी अकेली रह जाती है। वो जंगल के रास्ते से जा रही होती है, तभी वहाँ पर उसे एक आदमी मिलता है जो उसे बुला रहा होता है। पर यहाँ पर हम देखते हैं वो आदमी लूसी को अरेस्ट कर लेता है और अपने साथ उसे जंगल में लेकर जा रहा होता है। वो आदमी यहाँ पर उस लूसी को बताता है कि उसने कुछ क्राइम करा है और यहाँ पर उस आदमी ने उसके ब्रदर को भी यहाँ पर अरेस्ट कर लिया है। वो यहाँ पर उसे बताता है यानी कि लूसी को कि मैंने तुम्हारे ब्रदर को अरेस्ट किया है एक क्राइम में और वो मेरे साथ मेरे ऑफिस में है। तो वो लूसी को भी उसके ऑफिस ले जा रहा होता है। पर दोस्तों यहाँ पर सच कुछ और ही था, क्योंकि वो आदमी कोई पुलिस ऑफिसर नहीं था। यहाँ पर हम देखते हैं वो आदमी ये सच्चाई लूसी को बताता है एक जगह पर बैठा के और उसे कहता है कि मैं कोई पुलिस ऑफिसर नहीं हूँ, तुम मुझे सुंदर लगी तो मैंने तुम्हें किडनैप कर लिया। अब इसके बाद हम देखते हैं वो आदमी एक बंकर खोलता है और उस बंकर के अंदर वो लूसी को डाल देता है। अब क्योंकि लूसी घर लेट नहीं पहुंची तो उसकी जो मॉम होती है वो उसके दोस्तों से बात करती है फ़ोन पे और उसके ब्रदर से भी पूछती है, पर उन्हें कोई क्लू हाथ नहीं लगता। अब हम देखते हैं लूसी की जो मॉम होती है वो फेस टू फेस मिलने के लिए लूसी के फ्रेंड्स के पास जाती है और उनसे पूछती है, पर उन्हें हाथ फिर भी कोई क्लू नहीं मिलता। अब इसके बाद लूसी की मॉम पुलिस को कॉल लगाती है और पुलिस यहाँ पर हम देखते हैं कि इस केस में कोई इंटरेस्ट नहीं ले रही थी, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि लूसी अपने किसी फ्रेंड के यहाँ पर होगी। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं दोस्तों कुछ दिन और बीत जाते हैं पर लूसी का कोई पता नहीं पड़ता, तो पुलिस इस केस में इंटरेस्ट लेती है और वो लूसी के फ्रेंड्स को इंटरोगेट करती है और उनसे पूछती है कि आखिरी बार उन्होंने लूसी को कहाँ पर देखा। अब यहाँ पर हम देखते हैं पुलिस के हाथ फिर भी नाकामयाबी लगती है। अब हम फिर से उस आदमी को देखते हैं जिसका नाम विंसेंट होता है, जिसने कि लूसी को किडनैप किया था। यहाँ पर हम देखते हैं वो लूसी को प्यार करता था तो उसने इसलिए लूसी का किडनैप किया। हम यहाँ पर देखते हैं कि उस आदमी ने जहाँ पर लूसी को रखा हुआ था जिस बंकर में, उस बंकर में उसने सारी तैयारियाँ कर रखी थी, यानी कि उसके यहाँ पर खाने का सामान और बाकी उसके जो एंटरटेनमेंट का सामान था यानी कि टेलीविज़न और टेलीफोन, यहाँ पर वो सब रखा था ताकि उसे बाहर नहीं जाना पड़े और पुलिस उस तक नहीं पहुँच पाए। यहाँ पर हम देखते हैं वो आदमी लूसी को बताता है कि मेरे पास तुम्हारा ब्रदर है और यहाँ पर मैं तुम्हें ये भी बता दूँ, अगर तुम यहाँ पर मेरे साथ नहीं रहोगी तो मैं तुम्हारे ब्रदर को मार दूँगा। अब हम देखते हैं लूसी के फादर को, जो कि लूसी को ढूंढने आते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ।
पर क्योंकि लूसी बंकर के अंदर थी अंडरग्राउंड, तो उन्हें लूसी की आवाज़ नहीं आती और उनके हाथ फिर से नाकामयाबी लगती है। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं कि लूसी के पास जो आदमी बैठा था विंसेंट नाम का, वो लूसी को बता रहा था कि अगर तुम्हारा तुम यहाँ से जाने की कोशिश करोगी तो मैं तुम्हारे भाई को भी मार दूंगा। अब लूसी के पास कोई भी कारण नहीं बचा था यहाँ से बाहर जाने के लिए, क्योंकि वो अपने भाई के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव थे और नहीं चाहती थी कि उसके भाई की जान जाए। अब इसके बाद हम लोग विंसेंट को देखते हैं, जो कि लूसी को ये बता रहा होता है कि वो इतना बुरा कैसे बना। वो बताता है कि मैं पहले से इतना बुरा नहीं था, मेरे को पुलिस ने और मेरी गर्लफ्रेंड ने बुरा बनाया। मेरी गर्लफ्रेंड ने मेरे ऊपर रेप के चार्जेस लगा दिए थे झूठे, और मैं उस केस में फंस गया था, तो मैं वहाँ से भाग गया। पुलिस का मेरा अभी तक मेरे पीछे पड़ी है और मैं उनसे भागने के लिए इस बंकर में छुपता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी गर्लफ्रेंड से बदला लूँ और पुलिस से भी बदला लूँ। अब मैं अपनी गर्लफ्रेंड से तो बदला नहीं ले सकता क्योंकि अब वो आउट ऑफ टाउन है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं पुलिस से बदला लूँ। यहाँ पर दोस्तों लूसी सोचती है कि ये आदमी बहुत ही ज़्यादा टूटा हुआ है दिल से, और अगर मैं इससे प्यार से बात करूँगी तो हो सकता है मैं यहाँ से बाहर निकलूँ। लूसी यहाँ पर उसके साथ इंटीमेट भी होती है रात को। वो यहाँ से रात को यहाँ से भागने की कोशिश करती है। उसे यहाँ पर यहाँ पर उस आदमी के बैग से एक फ़ोन मिलता है, जिससे कि वो अपनी मदर को मैसेज करती है। यहाँ पर दोस्तों हम लोग देखते हैं कि उस आदमी के फ़ोन में टावर नहीं आ रहे थे क्योंकि वो अंडरग्राउंड में थे बंकर में। तो यहाँ पर हम देखते हैं लूसी को एक गन मिलती है। वो उस गन को उस आदमी पे चलाने की कोशिश करती है, पर उस गन से जो ट्रिगर होता है वो लूसी से लॉक हो जाता है और वो गन नहीं चल पाती। अब यहाँ पर लूसी के पास एक भी ऑप्शन नहीं बचाता कि वो बाहर निकल सके। हम लोग अब लूसी के मदर को देखते हैं, जिनको एक मैसेज आता है लूसी का, जो कि लूसी ने ही सेंड करा था, पर वो आज बहुत दिनों में उन्हें रिसीव होता क्योंकि उनके पास सिग्नल नहीं आ रहे थे। ये मैसेज लूसी की मदर पुलिस को दिखाती है और पुलिस कहती है कि ये सब झूठ है, आपके साथ कोई मजाक कर रहा है। तो यहाँ पर लूसी की मॉम उनसे कहती है कि हमारे अलावा कोई भी लूसी का निकनेम नहीं जानता और लूसी ने ही ये मैसेज मुझे भेजा है। तो यहाँ पर अब पुलिस भी लूसी की मदर की बात को सच मान लेती है और वो उसी जगह पर जाती है जहाँ से वो मैसेज आया। पर हम देखते हैं वो यहाँ पर विंसेंट की गर्लफ्रेंड के घर पे पहुँच जाते हैं, क्योंकि जिस नंबर से लूसी ने मैसेज किया था वो नंबर विंसेंट की गर्लफ्रेंड का था, जिसे यहाँ पर विंसेंट ऑपरेट कर रहा था। अब हम लोग देखते हैं विंसेंट की गर्लफ्रेंड यहाँ पर पुलिस को बताती है कि मेरा विंसेंट से ब्रेकअप हो गया था क्योंकि उसने मेरा रेप किया था और मैंने उस पर रेप के चार्जेस लगा दिए थे, और यहाँ पर अब वो मुझे नहीं पता कि वो कहाँ पर है, पर हाँ मुझे कभी कभार मैसेज आता है कुछ सामान भिजवाने के लिए, तो मैं विंसेंट को कुछ सामान दियाती हूँ एक जंगल में एक कार के पास, और मुझे नहीं पता कि वो कहाँ से आता है और वो कहाँ से उस सामान को लेकर चला जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर पुलिस को भी ये पक्का हो जाता है कि विंसेंट ने ही यहाँ पर लूसी का किडनैप किया होता है, तो वो इस न्यूज़ को न्यूज़पेपर्स में एंड टेलीविज़न न्यूज़ चैनल्स पे चला देते हैं, जहाँ पर लिखा होता है कि विंसेंट एक किडनैपर है, उसने एक लड़की का किडनैप किया है। इसके बाद दोस्तों हम लोग देखते हैं पुलिस यहाँ पर उनको पता पड़ जाता है कि विंसेंट एक जंगल में छिपा हुआ है और ये खबर वो न्यूज़पेपर्स में छपवा देते हैं। अब यहाँ पर जैसे ही हम देखते हैं विंसेंट जैसे उस न्यूज़ को देखता है न्यूज़पेपर्स और न्यूज़ चैनल्स के थ्रू, तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सतर्क हो जाता है, पर वो साथ साथ गुस्से में भी आ जाता है क्योंकि उसकी जो न्यूज़ थी वो अब न्यूज़ चैनल्स पे छप चुकी थी, क्योंकि वो एक अब एक किडनैपर है, उसने एक लड़की का किडनैप किया है। अब वो गुस्से में आके बहुत ही ज़्यादा भड़क जाता है और वो लूसी को मारने की कोशिश करता है और यहाँ पर लूसी उसे कहती है कि मैंने कुछ नहीं करा। लूसी उसे ये कंफर्म कराती है कि उसने कुछ भी नहीं करा। वो उसके साथ रोने धोने का नाटक करती है और उसे बताती है कि वो इनोसेंट है। अब यहाँ पर लूसी उसकी हेल्प करती है और उससे कहती है कि तुम्हें यहाँ से अब चले जाना चाहिए कहीं दूर, और जैसे ही सब एटमॉस्फेयर सही हो जाएगा तो तुम मेरे पास वापस आ जाना और हम दोनों यहाँ से भाग कर कहीं और चले जाएंगे। अब लूसी की यह बात सुनकर विंसेंट को भी उस पर यकीन हो जाता है कि उसने पुलिस को कॉल नहीं करी और उसकी वजह से ये सब कुछ नहीं हुआ। तो वो यहाँ पर लूसी की बात को मान लेता है और चला जाता है। अब जैसे ही वो चला जाता है तो लूसी भी बंकर से निकल जाती है और उसे देखती है, उसे लगता है कि यहाँ पर आसपास बॉम्ब है और वो डर जाती है कि अगर मैं यहाँ से निकलने की कोशिश करूँगी तो वो जो बॉम्ब है वो फट जाएंगे और मैं मर जाऊँगी। और यहाँ पर लूसी आवाज़ें लगाती है और हेल्प के लिए चिल्लाने लगती है, पर तभी दोस्तों वहाँ पर पुलिस आ जाती है जो कि लूसी को बचाने की कोशिश करती है। अब पुलिस को भी वहाँ पे वो बॉम्ब मिल जाता है, तो जैसे वो उस बॉम्ब को देखते हैं तो उन्हें ये पता पड़ता है कि वो सब बॉम्ब जो था वो नकली है और जो भी बात विंसेंट ने लूसी से कही थी वो सारी बात भी उस बॉम्ब की तरह ही झूठी है। अब यहाँ पर हम देखते हैं लूसी अपनी फैमिली से मिल जाती है, उन सब का एक रीयूनाइट हो जाते हैं वो लोग और वो लोग बहुत खुशी से अपनी लाइफ जी रहे थे। और पुलिस यहाँ पर दोस्तों विंसेंट को पकड़ के उम्र कैद की सज़ा दे देती है, जिसके साथ साथ ये मूवी यहीं पर एंड होती है। Thanks for watching and फिर मिलते हैं एक नई एक्सप्लेनेशन के साथ।